Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप किसी को भी ब्लॉक करते हैं बट ब्लॉक करने के बाद आपने नोटिस किया होगा कि जो भी आपको कॉल करेगा तो वहाँ पे आपको कॉल लॉग्स में शो करता है कि वो हमें कॉल कर रहा है। भले से हमें नोटिफिकेशन नहीं आता, बट जब हम लोग फ़ोन मैनेजर को ओपन करते हैं तो रिसेंट में हमें वो देखने को मिलता है, ठीक है। बट अगर आप चाहते हैं कि वो कॉल लॉग्स में भी हमें देखने को न मिले तो इसका क्या तरीका रहेगा वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है, ठीक है। तो जो भी नंबर को आपको ब्लॉक करना है गाइस, उसका तरीका मैं आपको बता देता हूँ कि डायरेक्टली आप लोग क्या करिएगा कि जैसे कि हम लोग को ये नंबर को ब्लॉक करना है, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसके डिटेल्स में जाते हैं और नीचे में ब्लॉक का ऑप्शन आएगा, यहाँ से हम लोग इसको ब्लॉक करते हैं, ठीक है। बट यहाँ से तो आपको ब्लॉक करना ही है, बट यहाँ से बेटर है, यहाँ पे अगर यहाँ से अगर आप लोग ब्लॉक करेंगे गाइस तो आपको कॉल लॉग्स में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, सेटिंग्स में जाएंगे फ़ोन मैनेजर की और ब्लॉक नंबर्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको वो नंबर को ब्लॉक करना है, ठीक है। ऐड नंबर पे क्लिक करना है, उसको टाइप करना होगा, प्लस पे क्लिक कर दिया हमने और यहाँ से हमें ब्लॉक कर दिया, ठीक है। तो सिंपल आपको इस तरीके से यहाँ से ब्लॉक करना है। जब आप लोग यहाँ से ब्लॉक करेंगे तो आपको वो जो नंबर है कॉल लॉग्स में देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यह तरीके का यूज़ करिएगा, आपकी ये जो सेटअप रहेगा वो काम करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.